हेलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और पढ़ाई भी बहुत जम के कर रहे होंगे। बच्चों आज हम जो आपके लिए टॉपिक लेके आए हैं इसका नाम है double fertilization. सेकेंड चैप्टर जो sexual reproduction in flowering plants है उसका ये टॉपिक है double fertilization. इसके बारे में हम लोग देखेंगे और जानेंगे कि क्या होता है। इसके पहले आपको बैचेस के बारे में बता दें कि cuet के लिए बैचेस लॉन्च हो चुके हैं, Commerce के लिए भी, Humanities के लिए भी, Science के लिए भी, सारे चीज़ों के लिए बैचेस लॉन्च हो चुके हैं। एंड आप भी प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए cuet 2024 के लिए, क्योंकि अभी से तैयारी करेंगे तो समय ज़्यादा है और नंबर भी अच्छे स्कोर कर सकते हो, जिससे आपको आपका फेवरेट कॉलेज मिल सकता है। So come to the topic, double fertilization होता क्या है? सी double fertilization क्या होता है बेटा? दो बार फर्टिलाइजेशन होना, है ना। बेसिकली अगर एक जनरल भाषा में कहें तो दो बार फर्टिलाइजेशन होना। ये होता किस में है? जितने एंजियोस्पर्म्स होते हैं ना, उसकी ये बहुत स्पेशल कहते हैं फीचर होता है double fertilization होना। अब होता कैसे है ये देखते हैं। तो double fertilization जो होता है बेटा, यहाँ पे दो मेल गैमेट्स जो होते हैं, मतलब दो पॉलन ग्रेन्स, मेल गैमेट्स कहने का मतलब है दो पॉलन ग्रेन्स, ये आते हैं पॉलन ट्यूब में to different cells of the same female gametophyte in order to produce different two different structure. देखो दो मेल गैमेट होते हैं, लेकिन फीमेल के पास तो एक ही एग है, एक ही ओवा सेल है। अब ये एक मेल गैमेट जो होता है ना, वो फ्यूज हो जाता है ये जो आपका पहला एग सेल होता है उसके साथ, और दूसरा मेल गैमेट पहुंच जाता है जो सेंट्रल सेल के पास पोलर न्यूक्लियाई होते हैं दो, उनसे फ्यूज होने के लिए। ठीक है, तो ये पहला तो बना, फर्टिलाइजेशन हो गया। फर्टिलाइजेशन हुआ तो क्या बनेगा बेटा? जाइगोट बनेगा, एम्ब्रियो बनेगा। और दूसरा जो पोलर न्यूक्लियाई से जाके फ्यूज होता है वो बनाता है एंडोस्पर्म। और वो क्यों बनाता है? ताकि जैसे जैसे एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता रहता है वो उसको नरिशमेंट प्रोवाइड कर दे। That's why यही होता है double fertilization, दो बार फर्टिलाइजेशन होना। Okay, so only in angiosperms में, सिर्फ एंजियोस्पर्म्स में पाया जाता है। सबसे पहली बार इसको डिस्कवर्ड किया था नॉशिन ने इन 1898। 1898 में फ्रिटलिया और लिलम प्लांट्स में इसको देखा था उन्होंने। एंजियोस्पर्म्स में क्या होता है, पॉलन ट्यूब जो होते हैं ये बर्स्ट होते हैं, ओपन होते हैं कहाँ पे, जो नीचे दो सिनर्जिड्स होती हैं वहाँ पे, और रिलीज कर देते हैं अपने पास जो इनके दो मेल गैमेट्स होते हैं। पॉलन ट्यूब मेल गैमेट लेके आता है, जैसे ही आते हैं ओव्यूल के पास तो वहाँ उसको सिनर्जिड मिलता है। सिनर्जिड को थोड़ा सा वो इधर उधर साइड करके और डीजनरेट कर देता है एक को, और वहाँ से एंटर करता है और एक पॉलन ग्रेन को दे देता है एग के पास। ठीक है, तो वहाँ पे वो दोनों मेल गैमेट्स को रिलीज करने के लिए आता है। एक मेल गैमेट जो होता है वो फ्यूज होता है एग से, मतलब एक पॉलन ग्रेन जो आया था वो किससे फ्यूज हुआ था? एग सेल के साथ, या उसको ऊस्फेयर भी कहते हैं। और ये बनाते हैं डिप्लॉइड जाइगोट। डिप्लॉइड जाइगोट बनाएंगे। अभी तक ये हैप्लॉइड थे, पॉलन ग्रेन भी हैप्लॉइड थे और एग सेल्स भी हैप्लॉइड थे। ओके, और ऊस्पोर, इसको क्या कहेंगे? Generative fertilization. That fertilization is known as generative fertilization और ये पहला फर्टिलाइजेशन हो चुका है। ठीक है, नाउ दूसरी बात करते हैं। सेकेंड मेल गैमेट जो होता है डिसेंड डाउन करता है और फ्यूज होता है डिप्लॉइड सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ। जो डिप्लॉइड सेकेंडरी न्यूक्लियस होते हैं यहाँ पे टू एन होते हैं उनके साथ, साथ में एक और आ जाता है मेल गैमेट, तो ये बन जाते हैं ट्रिप्लॉइड। क्या बनेंगे? Triploid. Nucleus of the central cell to form a triploid primary endosperm cell. क्या बनाया इसने? Triploid primary endosperm cell. ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि कहाँ पे ट्रिप्लॉइड का फॉर्मेशन होता है। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एंजियोस्पर्म्स में ट्रिप्लॉइड कहाँ फॉर्म होते हैं। ओके, तो आप सिंपली लिख दीजिएगा, ऑप्शन में आपको मिलेगा कि जो पोलर न्यूक्लियाई के साथ एंडोस, पोलर न्यूक्लियाई के साथ पॉलन ग्रेन फ्यूज हुआ था तो वो बनाता है एंडोस्पर्म। एंडोस्पर्म रहेगा तो एंडोस्पर्म कर दीजिएगा, नहीं तो इन दोनों का फ्यूजन कर दीजिएगा। और इसको क्या कहते हैं? वेजिटेटिव फर्टिलाइजेशन, क्योंकि ये नरिशमेंट के लिए बनता है। तो दो फर्टिलाइजेशन हुए, एक जनरेटिव और एक वेजिटेटिव। इन्हीं दोनों को हम लोग कहते हैं double fertilization. क्लियर? ये देखिए प्रोसेस है, ये ओव्यूल होता है, है ना। ये देखिए पॉलन ट्यूब आ रहा है, आया एक, देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक, यहाँ पे पॉलन ग्रेन है, एक ये पॉलन ग्रेन है। अब ये यहाँ से एंटर करेगा, ठीक है, एंटर करेगा तो देखो धीरे धीरे जाता है, यहाँ से फ्यूज होता है, एक बार यहाँ पे फ्यूजन होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, और एक सेल चला गया यहाँ पे फ्यूज होने, है ना। तो एक फर्स्ट फर्टिलाइजेशन यहाँ पे होता है और सेकेंड फर्टिलाइजेशन पोलर न्यूक्लियाई के साथ होता है। ये बनते हैं डिप्लॉइड और ये बनते हैं ट्रिप्लॉइड, मतलब ये बनेंगे जाइगोट और ये बनेंगे एंडोस्पर्म। क्लियर? ये बनते हैं। बहुत सिंपल सी चीज़ है, यही है। अब सिग्निफिकेंस क्या होता है इसका? एंजियोस्पर्म्स में जो ग्रोथ होती है बेटा फीमेल गैमेटोफाइट की या एम्ब्रियो सेक की, ये स्टॉप हो जाती है एट न्यूक्लिएट या सेवन सेल पे। एट न्यूक्लिएट और सेवन सेल्स कौन से होते हैं? तीन एंटीपोडल सेल्स होते हैं, दो पोलर न्यूक्लियाई होते हैं, ओके, और नीचे दो सिनर्जिड और एक एग। तो पोलर न्यूक्लियाई वाली एक सेल होती है, लेकिन वहां पे न्यूक्लियस दो होते हैं, दैट्स वाई उसको हम लोग कहते हैं eight nucleate and seven celled stage. Second act जो होता है फर्टिलाइजेशन का, उसको कहते हैं वेजिटेटिव फर्टिलाइजेशन। समझ में आ गया अभी आपको, जो कि क्या प्रोवाइड करेंगे? नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं, जो कि ग्रोथ को हेल्प करता है, है ना। Stimulus to one of itself to resume growth and form a nutritive tissue, वही न्यूट्रिटिव टिश्यू बन जाते हैं। double fertilization इंश्योर करता है कि जो न्यूट्रिटिव टिश्यू होते हैं ये फॉर्म्ड कब हों? जब फॉर्मेशन हो जाए एम्ब्रियो का। अगर एम्ब्रियो नहीं बना है तो फिर उसका फ्यूजन होना वेस्ट चला जाएगा। तो वो इंश्योर करता है कि पहले एग के साथ फ्यूजन हो, पहले एग के साथ फ्यूजन हो जाता है, उसके बाद पोलर न्यूक्लियाई के साथ फ्यूजन हो जाता है। तो ये श्योरिटी होनी चाहिए, है ना। आइदर वो अगर बन भी जाएगा, मान लीजिए एग नहीं फ्यूज हो पाया है लेकिन पोलर न्यूक्लियाई फ्यूज हो गया है, तो वो एंडोस्पर्म किस काम का है? किसी काम का नहीं है, ठीक है। Has taken place by fertilization of the oospore or the egg. Angiosperms जो होते हैं देयरफॉर इकोनॉमिकल होते हैं, बहुत इकोनॉमिकल होते हैं, स्पेशलाइज्ड होते हैं एज कंपेयर टू जिम्नोस्पर्म्स। ये ज़्यादा यूजफुल होते हैं। वैसे तो जिम्नोस्पर्म्स भी ज़्यादा यूजफुल होते हैं, ऐसा नहीं है कि उनका कोई यूज़ नहीं है, लेकिन in comparison to that they are more economical और ज़्यादा स्पेशलाइज्ड होते हैं। जब यहाँ पे लार्ज न्यूट्रिटिव फीमेल गैमेटोफाइट का फॉर्मेशन होता है लॉन्ग बिफोर फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन के पहले। नाउ अगर फर्टिलाइजेशन फेल हो जाता है तो जो एनर्जी स्पेंड की गई है वो सारी की सारी बर्बाद हो जाएगी। कहने का मतलब है कि पॉलिनेशन हुआ है, पॉलन ग्रेन आया है, फ्लावर ब्लूम किया है, उसने पॉलन ग्रेन को बनाया है, उसने एग सेल्स को बनाया है, सारा कुछ प्रोसेस क्या होगा, बेकार हो जाएगा। ओके, सो यहाँ पे यही कह रहे हैं कि अगर फर्टिलाइजेशन फेल हो गया तो सारी एनर्जी वेस्ट हो जाती है। double fertilization जो होता है ये कैरेक्टरिस्टिक प्रोवाइड करता है मेल प्लांट को और न्यूट्रिटिव टिश्यू को भी। साथ में ट्रिप्लॉइड नेचर होता है एंडोस्पर्म का, जो कि शो करता है ज़्यादा से ज़्यादा फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी, जिसकी वजह से फास्टर ग्रोथ होने लगती है, क्योंकि एंडोस्पर्म क्या करते हैं, जल्दी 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 न्यूट्रिएंट को बनाएंगे और जितनी जल्दी वो न्यूट्रिएंट को बनाएंगे उतनी जल्दी एम्ब्रियो जो होता है वो बड़ा होने लगता है। तो पूरा प्रोसेस यही होता है बेटा, and that is the significance. और ये था double fertilization. double fertilization में सिंपली यही है कि एक पॉलन ग्रेन फ्यूज होता है एग के साथ, दूसरा पॉलन ग्रेन फ्यूज होता है पोलर न्यूक्लियाई के साथ, तो दो बार फ्यूजन हुआ, that's why it is known as double fertilization. ठीक है, चलिए हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। टाटा, बाय बाय।